गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं सुमन इस वीडियो में आपको सिंधु घाटी सभ्यता के समाज के बारे में बताऊंगी। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, सिंधु घाटी सभ्यता का जो धार्मिक जीवन है उसके बारे में हमने पढ़ लिया है और सिंधु घाटी सभ्यता का जो आर्थिक जीवन है उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। तो सिंधु घाटी सभ्यता है यह है आधे ऐतिहासिक काल का एक पार्ट है। और आधे ऐतिहासिक काल कौन सा काल था? जो जिसमें पुरातात्विक और साहित्यिक स्रोत दोनों मिले, लेकिन साहित्यिक स्रोत को पढ़ा नहीं गया। और सिंधु घाटी सभ्यता के नगर हैं, स्थल हैं, सिंधु घाटी सभ्यता का पतन, सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार, ये सब हमने पहले पढ़ लिया है। तो आप वहाँ हमारी जो प्लेलिस्ट है उसमें जाके वीडियोस देख देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में। तो देखते हैं हम सिंधु घाटी सभ्यता का सामाजिक जीवन। तो देखिएगा छात्रों, सिंधु घाटी सभ्यता का जो सामाजिक जीवन है वह है सुविधापूर्ण एवं सुखी था। और जो समाज है उसका सामाजिक जीवन का जो मुख्य आधार है वह है परिवार था, ठीक है ना। तो समाज की इकाई परंपरागत तौर पर परिवार थी। ओके, परिवार मातृसत्तात्मक था और परिवार मातृसत्तात्मक था, इसका क्या प्रमाण है हमारे पास? तो परिवार, सिंधु घाटी सभ्यता का परिवार है यह मातृसत्तात्मक था, क्योंकि कई मृण मूर्तियां मिली हैं जिनमें से पुरुष और स्त्रियां दोनों की मिली है, लेकिन स्त्रियों की ज़्यादा मिली हैं। तो इससे हम लोग अंदाज लगा सकते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता का परिवार मातृसत्तात्मक था, स्त्री को समाज में उच्च स्थान प्राप्त था। सिंधु सभ्यता में समाज चार वर्णों में बंटा था। वो कौन से थे? विद्वान, जिसको पुरोहित भी कहा गया है, योद्धा, व्यापारी और श्रमिक, ठीक है। कुंभकारों को समाज में विशेष स्थान प्राप्त था। सिंधु घाटी सभ्यता के निवासी शाकाहारी तथा मांसाहारी दोनों थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के भोज्य पदार्थों में गेहूं, जौ, मटर, तिल, सरसों, खजूर, तरबूज, चावल तथा दालों का प्रयोग किया जाता था। अब देखिएगा, शाकाहारी और मांसाहारी दोनों थे, तो शाकाहारी में तो ये ये चीज़ें हैं और मांसाहारी में जैसे कि भेड़ का मांस, सुअर का मांस, मछली का मांस, इनका प्रयोग भी सिंधु घाटी सभ्यता के लोग करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के वस्त्रों में सूती तथा ऊनी दोनों प्रकार के वस्त्रों का प्रयोग किया जाता था। और सिंधु घाटी सभ्यता के लोग हैं वो आभूषण के भी आभूषण को भी पहनते थे और आभूषणों में जैसे महिलाएं तथा पुरुष दोनों ही आभूषणों का प्रयोग करते थे। आभूषणों में भुजबंद, कड़ा, कंठहार, हंसुली तथा कर्णफूल थे। ये सभी आभूषण है ये सोने, चांदी, तांबे, सीप तथा हाथी दांत के बने होते थे।
सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के लिए आवागमन के लिए बैलगाड़ियों का प्रयोग किया जाता था। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के मनोरंजन के साधनों में शिकार करना, गाना बजाना, नाचना, जुआ खेलना सारे साधन थे। अब देखिएगा, कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के मनोरंजन का प्रमुख साधन क्या था, तो प्रमुख साधन था शिकार करना। अब देखिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों का प्रमुख खेल क्या था, वो था पासा। लोथल से चौपड़ तथा कालीबंगा से पासे प्राप्त हुए हैं और धोलावीरा से खेलने का एक स्टेडियम प्राप्त हुआ है। इन लोगों के घरों में पानी की व्यवस्था हमेशा रहती थी। हड़प्पा की खुदाई में छोटे और बड़े घर आसपास मिले हैं। इससे प्रमाणित होता है कि गरीब तथा अमीर में कोई भेदभाव नहीं था। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग बाग हैं वो गाय से अपरिचित थे और स्त्रियां जूड़ा बनाना जानती थी। तो जो आधुनिक केश विन्यास की कला है वह है हड़प्पा सभ्यता या फिर सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों की ही देन है। ये लोग श्रृंगार के शौकीन थे। इन लोगों को अस्त्र शस्त्र का ज्ञान था। ये लोग युद्ध प्रिय न होकर शांति प्रिय लोग थे। अब देखिएगा, व्हीलर तथा गार्डन चाइल्ड, दो विद्वान हैं व्हीलर और गार्डन चाइल्ड। इनका मत है कि सैंधव सभ्यता के मूल निवासी सुमेरियन सभ्यता के लोग थे। तो सैंधव सभ्यता के मूल निवासी हैं वो सुमेरियन सभ्यता के लोग थे, ऐसा कौन बोलते हैं? व्हीलर तथा गार्डन चाइल्ड। सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के बर्तन हैं वो मिट्टी, सोने तथा चांदी से बने हुए थे। समाज में महिलाओं को उच्च स्थान प्राप्त था। मछली पकड़ना, चिड़ियों का शिकार करना सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के नियमित क्रियाकलाप थे। और हम ये भी कह सकते हैं कि ये लोग बाग इनको खाने में भी प्रयोग लेते थे। खुदाई में छोटी छोटी टेराकोटा, टेराकोटा क्या थी? पक्की मिट्टी की मूर्तियां मिली हैं। इनका प्रयोग पूज्य प्रतिमाओं के रूप में होता था या फिर खिलौनों के रूप में होता था। पुरुष व स्त्री दोनों की ही लघु मृण मूर्तियां अर्थात छोटी छोटी मिट्टी की बनी हुई मूर्तियां मिली हैं, लेकिन स्त्री मूर्तियां संख्या में ज्यादा मिली हैं। अब देखिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता का जो समाज है इससे संबंधित महत्वपूर्ण बातें, महत्वपूर्ण तथ्य जो परीक्षा के योग्य हैं। देखिएगा क्या क्या है। सिंधु घाटी सभ्यता का समाज, इसमें क्या है कि मुख्यतः चार प्रकार की प्रजातियां थी लोगों की। वो कौन कौन सी थी? भूमध्य सागरीय लोग सबसे ज्यादा भूमध्य सागरीय थे, जिन्हें मेडीटेरियी भी कहा गया है।
मिट, मिट्रो ऑस्ट्रोलाइड, अल्पाइन और मंगोलाइड। अब देखिएगा बाजरे के दाने सबसे ज़्यादा सिंधु घाटी सभ्यता में बाजरे के दाने सबसे ज़्यादा कहाँ से मिले हैं? गुजरात से मिले हैं। अब देखिएगा शवाधान और अंतिम संस्कार। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग तीन प्रकार से शवों की अंत्येष्टि करते थे। कुछ कब्रों में मृदभांड तथा आभूषण मिले हैं। पुरुषों तथा महिलाओं दोनों के शवाधानों से ही आभूषण मिले हैं, जिसके आधार पर हम कह सकते हैं कि भाई पुरुष और स्त्रियां दोनों आभूषण धारण करते थे। 1980 के दशक के मध्य में हड़प्पा के कब्रिस्तान में हुए उत्खननों में एक पुरुष की खोपड़ी के समीप शंख के तीन छल्लों, जैस्पर एक प्रकार का रत्न था, जैस्पर के मनके तथा सै, तथा सैकड़ों की संख्या में मनकों का बना एक आभूषण मिला है। कहीं कहीं पर मृतकों को तांबे के दर्पणों के साथ भी दफनाया गया था। इससे अनुमान लगाया जाता है कि सैंधव लोग मृतकों के साथ बहुमूल्य वस्तुएं दफनाने में विश्वास नहीं करते थे। शवों के अंत्येष्टि के प्रमाण इस प्रकार मिले हैं, वो देखिएगा, पूर्ण समाधिकरण, आंशिक समाधिकरण और दाह संस्कार। तो पूर्ण समाधिकरण में क्या होता था? इसमें संपूर्ण शव को भूमि में दफनाया जाता था। आंशिक समाधिकरण में इसमें पशु पक्षियों के खाने के बाद शव का बचा हुआ भाग जमीन में गाड़ा जाता था। फिर है अंतिम दाह संस्कार, इसमें शव को पूर्ण रूप से जलाकर भस्म को भूमि में गाड़ा जाता था। ठीक है, अब देखिएगा हड़प्पा दुर्ग के दक्षिण पश्चिम में स्थित कब्रिस्तान को एच कब्रिस्तान का नाम दिया गया है। तो कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि सिंधु घाटी सभ्यता का वह स्थल जहां से एच कब्रिस्तान मिला है वह है हड़प्पा का दुर्ग। लोथल से प्राप्त शव का सिर पूर्व एवं पश्चिम की ओर एवं शव शरीर करवट लिए हुए है। लोथल से ही एक कब्र में दो शव आपस में लिपटे हुए मिले हैं। सुरकोटडा से अंडाकार कब्र के अवशेष मिले हैं। रूपनगर जो रोपड़ में है, तो रोपड़ के रूपनगर की एक कब्र से आदमी के साथ कुत्ते के भी अवशेष प्राप्त हुए हैं। मोहनजोदड़ो की खुदाई के अंतिम स्तर से प्राप्त कुछ सामूहिक नर कंकालों के प्रमाण मिले हैं। शाकाहार एवं मांसाहार दोनों का प्रचलन था। दास प्रथा के साक्ष्य माने गए हैं। कारण भाई हम क्यों कहते हैं ऐसा, क्यों मानते हैं ऐसा कि जो सिंधु घाटी सभ्यता है उसमें दास प्रथा थी तो उसके साक्ष्य मिले हैं। वो क्या है, अन्नागारों के पास श्रमिक आवासों का मिलना, ठीक है ना, जो बड़े बड़े अनाज भंडार हैं उसके पास श्रमिकों के आवास मिले, उनसे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि दास प्रथा थी।
सिंधु घाटी सभ्यता में सती प्रथा नहीं थी, लेकिन अपवाद स्वरूप लोथल से महिला व पुरुष का संयुक्त शवाधान मिला है, जिसके आधार पर कई विद्वान कहते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता में सती प्रथा थी, लेकिन सर्वमान्य तथ्य यह है कि सिंधु घाटी सभ्यता में सती प्रथा नहीं थी। हड़प्पाई लोग कढ़ाईदार वस्त्र पहनते थे, प्रमाण भी मिला इसका। मोहनजोदड़ो से पत्थर की मूर्ति पर तीन पत्तियां सोल है, अर्थात मोहनजोदड़ो से एक पत्थर की ऐसी मूर्ति मिली है जिस पर तीन पत्तियां बनी हुई हैं, तीन पत्तियों बनी बना हुआ एक सोल है, वो उस पुरुष ने ओढ़ रखा है। ठीक है, तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने सिंधु घाटी समाज सभ्यता के समाज के बारे में पढ़ा और सिंधु घाटी सभ्यता के आर्थिक जीवन के बारे में या फिर सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में आपको और भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारे WhatsApp पे बने ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़े ताकि आपको नई नई पोस्ट और नए नए वीडियोज़ मिलें। और हमारे YouTube channel India old days को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। अब देखिए अंत में हम आपको एक यहाँ पर एक प्रश्न बताएंगे, भारत की प्रथम नगरीय सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? ठीक है, भारत की जो प्रथम नगरीय सभ्यता उसका सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? मैं आपको ऑप्शन बताती हूँ, सिंधु घाटी सभ्यता, सरस्वती सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता और वैदिक सभ्यता। तो इसमें से क्या आएगा? हड़प्पा सभ्यता। तो धन्यवाद छात्रों, आपने हमारे वीडियो को अंत अंत तक देखा। Thank you.